नमस्कार फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। देखिए, मैं आप लोगों के लिए आज लेकर आई हूँ बहुत ही अच्छा हेल्दी एंड टेस्टी Drinks. आप लोग इसको ज़रूर बनाइए फ्रेंड्स, क्योंकि ये ठंड के दिन में भी हम पी सकते हैं, क्योंकि इसको फ्रिज में नहीं रखेंगे। और ये बेली फैट हटाने के लिए भी बहुत ही अच्छा काम देता है। और मैंने इसमें 2 cup पानी और आधा कप चीनी ले लिया हूँ और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और गरम करेंगे, क्योंकि ये जितने देर तक चीनी हमारा मेल्ट ना हो जाए हम उतने देर तक उसको मिक्स करेंगे। देखिए, ये जो है हमारा अभी आधा मिक्स हो चुका है, अब थोड़ा बचा हुआ है चीनी और इसको भी अच्छे से चला लेंगे, ऐसे ही मिक्स कर लेंगे। तब तक आप गरम करते रहिए जब तक हमारा चीनी अच्छे से मिक्स ना हो जाए। ये हो गया है। अब हम नेक्स्ट प्रोसेस में चलेंगे। Agar Agar powder मैंने 2 चम्मच ले लिया और इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी करके डाल के मिक्स करेंगे। देखिए, मैं इसमें 2 चम्मच पानी दे के मिक्स कर रही हूँ और मैं फिर बाद में थोड़ा सा पानी डाल करके इसको मिक्स कर लूँगी, क्योंकि इसको जेली बनाना है हमको। देखिए, और Drinks के लिए जेली बनाएंगे। ये देखिए, इस टाइप का होना चाहिए। और हम जो पानी गरम करके रखे थे इसको इसी में ही डाल देंगे। Agar Agar powder का मिक्स इसी में डाल करके हम जो है इसको जेली बनाएंगे। देखिए, मेरे पास जो है अभी मैं एक प्लेट लेके हार्ट शेप का इसी में ही डाल दूंगी और इसमें जो है फूड कलर मैं इसमें डाल दूंगी, क्योंकि हमारा डिफरेंट कलर का जो जेली बनेगा वो देखने में भी अच्छा लगेगा और खाने में भी, बच्चे लोग खाने में भी पसंद करते हैं और हम लोगों को देखने में भी अच्छा लगता है जूस में। देखिए, मैं इसको बना रही हूँ। अब इसी तरह आप जो है जेली बनाइए। आपके पास अगर फूड कलर नहीं है तो आप जो है कोई भी फ्रूट्स है उसी का जूस निकाल के आप इसी में डाल के बना सकते हैं। देखिए, इस तरीके से आप जेली बनाएं। इसको थोड़ा फ्रिज में रख दीजिए 10 मिनट और फिर बाहर निकाल लिए। तब तक देखेंगे कि आपका जेली जो है बहुत ही अच्छे से बन के रेडी हो चुका होगा। अब हम चलेंगे नेक्स्ट प्रोसेस में। देखिए, इसको फ्रिज में रख देते हैं पहले। अब देखिए, अब मैं एक बाउल में पानी ले लिया हूँ और इसमें मैं Sabudana रात तक भिगो के रखी थी, तो इसको देखिए ये पूरा भीग रात भर पूरा ऑब्जर्व कर लिया है Sabudana. और इसको हम उबाल लेंगे अच्छे से।
देखिए तब तक हम उबालेंगे जब तक ये अच्छे से दाना मिक्स ना हो जाए, हमारा एक एक दाना ना निकल जाए। उसी तरह देखिए हमारा अच्छे से पक चुका है। अब हम इसको देखिए करीब से मैं दिखा रही हूँ, देखिए अच्छे से हो चुका है। अब हम इसको छान लेंगे छन्नी से। देखिए मैं भी इसको छान रही हूँ, अच्छे से छान लूँगी मैं इसको। और फिर इसको क्या करेंगे ना, ठंडे पानी से हम इसको धो लेंगे, क्योंकि हम ठंडा पानी नहीं डालेंगे तो इसमें जो है जम जाएगा Sabudana हमारा, अच्छे से जम जाएगा और एक एक बारीक बारीक नहीं होगा। देखिए अब एक एक दाना हमारा निकल आया। अब हम इसको साइड में रख देंगे। अब चलेंगे हम नेक्स्ट प्रोसेस में। देखिए मैं एक बाउल में 2 cup पानी दूध ले लिया हूँ और इसमें हम 2 cup दूध ले लेंगे। फिर इसको जो है आधा कप मैं चीनी ले रही हूँ और इसको भी हम मिक्स कर लेंगे गैस जला के और इसको गरम कर लूँगी अच्छे से। देखिए ये अब हम चलेंगे नेक्स्ट प्रोसेस में। अब देखिए मैं इसमें ले रही हूँ रूम टेम्परेचर दूध में 2 चम्मच हम इसमें मिक्स करेंगे Custard powder. देखिए मैं इसको ऐसे इस तरीके से मिक्स कर रही हूँ। अब हमारा दूध गर्म हो चुका है तो इसमें जो है मैं Custard powder डाल दूंगी। देखिए मैं अभी Custard powder इसमें डाल दी हूँ। फिर और चला लेंगे, थोड़ा सा और पका लेंगे इसको अच्छे से। देखिए हमारा ये पक चुका है। अब देखिए कितना अच्छा से पक गया है। ये देखिए इस टाइप का रहना चाहिए, अच्छे से पक चुका है। अब हम ले लेंगे एक बाउल में ड्राई फ्रूट्स। मैं ये अमेजन से मंगाई थी इस तरीके से। देखिए आप भी मंगा सकते हैं अमेजन से, या फिर आप अपने घर के पास जो स्टोर है उस वहाँ पर भी मिल जाएगा। मैं इसको कूट लूँगी। और हमारा देखिए जेली पूरा बन चुका है। अब देखिए मैं फ्रिज से निकाल ली हूँ और इसको जो है हम इसमें Custard powder जो कस्टर्ड जो बना के रखे थे हम लोग, उसको मैं ग्लास में भर लूँगी। देखिए ऐसे ही आप भर लिए, आप लोग भी ऐसे ही बनाइए। देखिए ये हमारा भर चुका है 2 ग्लास। ज़्यादा मत भरिए क्योंकि इसमें और भी थोड़ा जगह बचाइए, क्योंकि और भी कुछ डालना है। देखिए मैं अभी Sabudana डाल रही हूँ, एक एक दाना बारीक बारीक से। देखिए कितना अच्छा दिख रहा है। इसी को भी मैं डाल लूँगी 2-2 चम्मच करके। और इसके बाद हम देखिए ये Chia seeds हमारे बेली फैट हटाने के लिए बहुत ही अच्छा है, ज़रूर आप इसको ट्राई कीजिए। ये बेली फैट हटाने के लिए बहुत ही अच्छा काम देता है फ्रेंड्स। ये, ये हमारा Chia seeds से मैं मंगाई थी इसको फ्लिपकार्ट से। और देखिए ये ड्राई फ्रूट्स हम इसमें डाल देंगे। और ये हमारा बहुत ही फ़ायदेमंद होता है Chia seeds. और देखिए ये हमारा पूरा रेडी। ये Drinks ठंड के दिन में हम हम लोग अच्छे से पी सकते हैं क्योंकि हम इसको फ्रिज में नहीं रखेंगे। इसी तरह आप कोई आपके घर मेहमान आए, कोई भी आए तो आप इसको ज़रूर बना के दीजिए, वो लोग आपको तारीफ़ करते हुए नहीं थकेंगे। Thank you.